सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। मैं हूं सिमरन हंस और आप देख रहे हैं Boogle Bollywood. सो अगर हम बात करें बायोपिक्स की तो आजकल बॉलीवुड में जो है बायोपिक्स का ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। वहीं दूसरी ओर ऑडियंस भी बायोपिक्स को देखना काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। ऑडियंस की बात करें तो आजकल ऑडियंस रियलिटी बेस्ड जो मूवीज़ हैं उनको देखना ज़्यादा प्रेफर कर रही है सिनेमा घरों में। इसके बाद अगर हम बात करें आने वाली बायोपिक्स की तो रिसेंटली एक और बायोपिक जो है वो बॉलीवुड में अनाउंस हुई थी। जी हाँ, इंटरनेट सेंसेशन Ranu Mondal की बायोपिक रिसेंटली अनाउंस हुई थी और हमें ये रिपोर्ट्स आई थी कि Ranu Mondal की बायोपिक भी हमें जल्द ही देखने को मिलेगी। इस बायोपिक का नाम रखा जाएगा प्लेटफॉर्म सिंगर Ranu Mondal. और अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन देने वाले हैं ऋषिकेश मोंडल, जो कि journalist cum independent film maker है। वहीं प्रोड्यूसर की बात करें तो उसको प्रोड्यूस करेंगे शुभजीत मोंडल। इसके अलावा अगर हम इसकी बात करें शूटिंग की तो इस फिल्म की जो शूटिंग है उनके वेस्ट बंगाल में और साथ ही साथ मुंबई में की जाएगी। वहीं अगर हम इसकी कास्टिंग की बात करें तो Ranu Mondal का किरदार निभाने के लिए national award winning Marathi actress यानी कि Sudipta Chakroboty को अप्रोच किया गया है। Sudipta Chakroboty से जब इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि हाँ, मुझे इस फिल्म के लिए ऑफर आया है, लेकिन अभी स्क्रिप्ट पढ़ना बाकी है। स्क्रिप्ट को पढ़ने के बाद वो बताएंगी कि वो इस फिल्म में काम करेंगी या फिर नहीं। इसके बाद अगर हम बात करें ऋषिकेश मोंडल की तो ऋषिकेश मोंडल का कहना कि अगर सुदीप्ता जी हाँ कर देती हैं इस फिल्म के लिए, क्योंकि वो इस फिल्म के लिए परफेक्ट है, अगर वो हाँ कर देती है तो अक्टूबर एंड तक इस फिल्म की जो शूटिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी और नेक्स्ट ईयर फरवरी में हमें ये फिल्म सिनेमा घरों में देखने को मिल सकती है। यानी Ranu Mondal की बायोपिक हमें फरवरी में देखने को मिल सकती है। बट यहाँ पे क्वेश्चन ये भी है कि अगर सुदीप्ता जी इसके लिए मना कर देती है तो फिर इस फिल्म में किसको कास्ट किया जाएगा। वहीं अपने एक रीसेंट इंटरव्यू में ऋषिकेश मोंडल ने इस फिल्म के बारे में बात करते हुए ये भी बताया है कि इस फिल्म में वो चाहते हैं कि Ranu Mondal जो है गेस्ट अपीयरेंस दे। वेल उनका कहना है कि ये बात अभी Ranu Mondal के साथ कंफर्म नहीं हुई है, जैसे ही कंफर्म होगी वो ऑफिशियली इस फिल्म को और इन सब चीज़ों को अनाउंस करेंगे। इसके बाद उम्मीदें ये हैं कि Ranu Mondal की जो बायोपिक है फरवरी में हमें देखने को मिल जाएगी।